अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अब हमारा टॉपिक है हेजिंग। हेजिंग क्या है यार, सबसे पहले ये समझना है, it's it's a technique और मेथड टू मिटिगेट रिस्क। आप एक रिस्क को मिनिमाइज करने की कोशिश करते हो, तो एक ऐसा मेथड जिसमें आप रिस्क को मिनिमाइज करने की कोशिश करो उसको हम क्या बोलते हैं, हेजिंग। अब अगर मैं एक एग्जांपल दूं तो एग्जांपल ये है कि सर मेरे पास एक इन्वेंट्री पड़ी हुई है और मुझे ये लग रहा है, अब मुझे रिस्क जो है वो ये है कि इसकी फेयर वैल्यू कम हो जाएगी और ये मार्केट में कम प्राइस पे बिकेगी। ये इन्वेंट्री मेरे लिए रिस्क जनरेट कर रही है, अगर ये मेरे पास ना होती तो मुझे ये रिस्क ना होता। तो इसका मतलब है कोई ना कोई ऐसी चीज होती है जो कि रिस्क को जनरेट करती है आपके लिए। यहाँ पे मेरी एग्जाम्पल में इन्वेंट्री है, रिस्क ये है कि इसकी फेयर वैल्यू कम हो सकती है, इसकी मार्केट में वैल्यू कम होगी और मैं सस्ती बेच बेचूंगा तो मुझे नुकसान होगा। तो किसी समझदार बंदे ने कहा यार कि अभी थोड़ी देर पहले आपने डेरिवेटिव्स देखे होंगे, उनकी वीडियोस, तो आप डेरिवेटिव्स को यूज क्यों नहीं करते to hedge this risk, to minimise this risk. अब आप सोचेंगे कि कौन सा डेरिवेटिव यूज किया जा सकता है टू मिटिगेट दिस रिस्क। बड़ा आसान है। हमने सीखा था कि एक फॉरवर्ड या फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट होता है और उस फ्यूचर या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में अगर आप कॉन्ट्रैक्ट टू सेल कर लो तो कॉन्ट्रैक्ट टू सेल में प्राइसेस कम होती जाएंगी, तो वो कॉन्ट्रैक्ट आपको बेनिफिट देता जाएगा। एग्री? तो सर मैंने आज इस इन्वेंट्री को बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर लेना है, तो जब मैं आज इन्वेंट्री को बेचने का कॉन्ट्रैक्ट करूंगा तो होगा क्या, तो सर प्राइस तो आज ही डिसाइड होगी। अज्यूम करते हैं मैंने ये कॉन्ट्रैक्ट कर लिया रुपीज फिफ्टी पे, पर केजी है, पर यूनिट है। सर आपने अपनी सेलिंग प्राइस को लॉक कर लिया इस कॉन्ट्रैक्ट में, इसका मतलब है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट ने आपका रिस्क खत्म कर दिया कि प्राइस कम हो सकती है। हो जाए मार्केट में प्राइस कम, आपको तो कोई इशू नहीं क्योंकि आप कॉन्ट्रैक्ट कर चुके हैं। और आपको पता है कॉन्ट्रैक्ट टू बाय या contract to sell in future क्या होते हैं, डेरिवेटिव्स होते हैं। इसका मतलब है आपने एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट को यूज किया टू हेज और टू मिनिमाइज द रिस्क जो क्रिएट हुआ था due to inventory. Agree? Good. तो इस तरह आप लोग ये काम कर सकते हो। अभी हम थोड़ी देर पहले जो आपने वीडियो देखी होगी उसमें स्वैप पे बात हुई थी। आपके पास एक लोन है जो कि फिक्स रेट पे है, आपको लग रहा है कि यार ये लोन है एट टेन परसेंट फिक्स रेट पे है, आपको लग रहा है कि मार्केट में रेट कम हो जाएंगे। अब आपका रिस्क पता क्या है? आपका रिस्क ये है कि एग्जिस्टिंग इस फिक्स्ड रेट लोन की वजह से आपको हमेशा ट्वेंटी इयर्स लोन है, आपको ट्वेंटी इयर्स में टेन परसेंट पे करना पड़ेगा, जबकि मार्केट में रेट कम हो जाएंगे। मार्केट में रेट आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि सिक्स फाइव परसेंट पे आ जाएंगे। अब आपका ये लोन आपके लिए रिस्क क्रिएट कर रहा है कि you have to pay more in future. Agree? तो फिर किसी समझदार बंदे ने आपको कहा यार कि use derivatives to hedge this risk. हमें पता है कि स्वैप कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें हम इस फिक्स रेट को एक्सचेंज कर लेते हैं किसके अगेंस्ट, वेरिएबल के अगेंस्ट। तो मैंने स्वैप कर लिया अपना फिक्स्ड रेट for variable rate. इससे होगा क्या, मैं फिक्स्ड रेट से वेरिएबल रेट पे मूव कर गया हूं, तो अब अगर फ्यूचर में कम हो तो होता है तो मुझे फायदा होगा क्योंकि मुझे कम पे करना पड़ेगा। तो मैंने एक डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट को यूज किया to hedge the risk. Agree? अब जो बात मैं आपको समझाना चाह रहा था इस पूरी डिस्कशन में कि आप एक रिस्क को कम करने की कोशिश कर रहे हो नॉर्मली यूजिंग डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स। अब अगर आपको ये बात समझ लगी है तो आपको दूसरी बात जो मैं समझाना चाह रहा था वो ये थी कि एक चीज होती है जिसकी वजह से आप रिस्क फेस करते हो। वो चीज क्या है? This is interesting. एक होता है जी हेज आइटम। क्या होता है? Hedge item. Hedge item हम उस चीज को कहते हैं जिसकी वजह से हमें रिस्क बेयर करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से हम एक्सपोज हो गए हैं टुवर्ड्स रिस्क। पहली एग्जांपल में मेरी इन्वेंट्री थी, दूसरी एग्जांपल में मेरा एक लोन था जो फिक्स्ड रेट पे मैंने लिया हुआ था। एग्री? इसका मतलब है कोई ना कोई चीज होती है जिसकी वजह से रिस्क आता है, उस चीज को हम कहते हैं hedge item. So hedge item क्या है? It's an anything, it could be financial, it could be non financial. जैसे इन्वेंट्री नॉन फाइनेंशियल है, ये लोन एक फाइनेंशियल था। और it could be highly committed transaction, आपने फ्यूचर में कोई ट्रांजैक्शन करनी है वो भी हो सकती है। That exposes entity towards risk. This is important कि एक ऐसी चीज जो एक्सपोज कर दे एंटिटी को टुवर्ड्स रिस्क, हम उसे क्या बोलेंगे? हम उसे हेजिंग बोलेंगे, हेज आइटम बोलेंगे, सॉरी। तो आपने हमेशा ट्रेस करना है कि हेजिंग में हेज आइटम क्या है। Then another thing is hedge instrument. Hedge instrument क्या है यार? हेज इंस्ट्रूमेंट कुछ भी हो सकता है, it could be anything, it could be financial, it could be non financial, it could be anything. Normally ये डेरिवेटिव्स होते हैं that is used to mitigate और मिनिमाइज द रिस्क। तो गाइस यहां पे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट था, derivative as a hedge instrument हमने यूज किया, हमने एक इंस्ट्रूमेंट है रिस्क को मिनिमाइज करने का, तो हेज इंस्ट्रूमेंट, और यहां पे एक स्वैप कॉन्ट्रैक्ट को यूज करने की कोशिश की आप लोगों ने। एग्री? तो हमेशा हेजिंग में एक हेज आइटम और हेज इंस्ट्रूमेंट है। गाइस अब जो बात में इंपॉर्टेंट है वो जो मैं बताने जा रहा हूं जरा समझना है, हेजिंग की कोई अकाउंटिंग नहीं है गाइस। एक्चुअली हेजिंग में दो जो चीजें हैं which is hedge item and hedge instruments, इनकी अकाउंटिंग है। इसका मतलब जब भी मैं कहूंगा hedge accounting अप्लाई करते हैं तो इसका मतलब है आपने हेज इंस्ट्रूमेंट की अकाउंटिंग कैसे करनी है, आपने हेज आइटम की अकाउंटिंग कैसे करनी है, this is important for us. Good. तो जब भी आप हेजिंग की, अ, हेजिंग करने की कोशिश करते हैं, आप एक हेजिंग टेक्निक को फॉलो करने की कोशिश करते हैं, तो स्टैंडर्ड कहता है यार क्या आप वाकई hedge accounting अप्लाई करना चाह रहे हैं? जब मैं ये कह रहा हूं ना कि आप क्या वाकई hedge accounting अप्लाई करना चाह रहे हैं, इसका मतलब यह है कि hedge accounting में एक रूल्स कुछ डिफरेंट है। आम अकाउंटिंग के रूल्स डिफरेंट है, hedge accounting के रूल्स डिफरेंट है। उस डिफरेंट होने की रीजन मैं अभी आपको समझाता हूं, लेकिन अभी मेरा कंसर्न है कि अगर आप hedge accounting करना चाहते हो, जो कि थोड़ी डिफरेंट अकाउंटिंग है, different from the normal accounting, वो अगर करना चाह रहे हो तो there Must be a hedge accounting criteria जो कि सेटिस्फाई होना चाहिए। अगर ये क्राइटेरिया फुलफिल हो गया तो आप हेज accounting अप्लाई करोगे, जो मैं आपको पढ़ाऊँगा थोड़ी देर में। अगर आप का क्राइटेरिया पूरा नहीं होता तो जो नॉर्मल accounting आप कर रहे थे वही करेंगे। अब आप लोग थोड़ा परेशान हो रहे होंगे कि यार हेज accounting तो हमने नहीं पढ़ी, लेकिन नॉर्मल accounting का क्या मतलब है? सर नॉर्मल accounting इधर पढ़ लेते हैं। सर इन्वेंट्री नॉर्मल accounting में लोअर ऑफ कॉस्ट या एनआरवी पे आती है बैलेंस शीट में। फॉरवर्ड या फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट डेरिवेटिव्स हमने accounting पढ़ी, फेयर वैल्यू थ्रू पीएनएल पे लिखे जाते हैं। सो नॉर्मल accounting is कि इन्वेंट्री को लोअर ऑफ कॉस्ट या एनआरवी पे लिख लें और इसको आप फेयर वैल्यू थ्रू पीएनएल पे लिख लें। लोन आपकी फाइनेंशियल लायबिलिटीज है, normally financial liabilities are measured at fair value at amortised cost. आप इसको अमोर्टाइज्ड कॉस्ट पे लिखेंगे और इसको फेयर वैल्यू थ्रू पीएनएल पे लिखेंगे। This is normal accounting. तो समटाइम्स एग्जामिनर इस तरह का क्वेश्चन भी बना सकता है, वो आपको एक हेजिंग की देगा और वो कहेगा क्राइटेरिया मैट हो जाए तो क्या करना है, क्राइटेरिया not met हो तो क्या करना है। तो फिर not met में आप नॉर्मल accounting अप्लाई करते जाओगे और मेट में आप हेज accounting अप्लाई करोगे जो हमने पढ़नी है। सो this is something जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। गाइस ये हेज accounting क्राइटेरिया एग्जामिनर की अच्छी बात यह है कि थ्योरेटिकल चीजें एज it is नहीं पूछता, सीधी सीधी नहीं पूछता, क्योंकि हमें बुक्स अलाउड है तो बुक्स अलाउड है तो उसमें तो ये क्राइटेरिया लिखा हुआ है तो हम वहाँ से देख के भी लिख सकते हैं, इसलिए वो इस तरह की चीजों पे नहीं आता। मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ थोड़ी देर में। अभी I am concerned with के टाइप्स ऑफ हेजिंग क्या और उनकी accounting क्या, और यही एक एरिया है जो कि हमसे वो पूछेगा भी। डन। सो अगर आप क्राइटेरिया पूरा हो जाएगा तो आप अप्लाई करेंगे हेज accounting. अगर क्राइटेरिया not पूरा हो तो आप नॉर्मल accounting फॉलो करेंगे। गाइस ये अप्लाइड मिसिंग है, लिख लीजिएगा। So types of hedging. Sir सबसे पहले हेजिंग की accounting करने से पहले जब क्राइटेरिया पूरा हो गया, अज्यूमिंग के पूरा हो गया और एग्जामिनर आपको बता रहा होता है पूरा हुआ या नहीं, बाकी हम पढ़ भी लेंगे, तो आपने डिसाइड करना है कि हेजिंग कौन सी है। There are three types of hedging guys. First type is fair value hedge, second type is cash flow hedge. अब फेयर वैल्यू हेज क्या और कैश फ्लो हेज क्या, this is important. Done. Fair value hedge है गाइस के रिस्क है इन इंक्रीज और डिक्रीज इन फेयर वैल्यू। जब आपको रिस्क ये हो कि फेयर वैल्यू आपके किसी एसेट या लायबिलिटी की बढ़ सकती है या कम हो सकती है, जब रिस्क ये हो तो अगर आप इस रिस्क को मिटिगेट करने गए तो it's a fair value hedge. लेकिन अगर रिस्क ये है कि आपके कैश फ्लोज फ्यूचर के या बढ़ सकते हैं या कम हो सकते हैं, ऑब्वियसली अगर आउटफ्लो होगा तो वो बढ़, बढ़ जाना रिस्क है, इनफ्लो होगा तो वो कम हो जाना रिस्क है। जब कैश फ्लो के ज्यादा कम होने की टेंशन से आप हेजिंग करेंगे तो it's a cash flow hedge. जब फेयर वैल्यू की फ्लक्चुएशन से परेशान होके इस रिस्क को मिटिगेट करने की कोशिश करेंगे तो फेयर वैल्यू हेज। इसका मतलब हेजिंग का जो नाम है वो नाम इस कॉन्टेक्स्ट में रखा गया है कि अगर आपका रिस्क जो है वो फेयर वैल्यू फ्लक्चुएशन है तो फेयर वैल्यू हेज है, अगर कैश फ्लो की मूवमेंट आपका रिस्क है तो it's a cash flow hedge. Guys एक थर्ड टाइप ऑफ हेजिंग भी है जो कि हम एंड पे देखेंगे। uh, उसके एंड पे देखने की वजह यह है कि जब तक हमें आईएएस 21 फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शंस के बारे में और फॉरेन सब्सिडरी के बारे में नहीं पढ़ेंगे तब तक उसकी समझ नहीं आएगी। तो बहरहाल हम उसका आइडिया जरूर लेंगे एट द एंड। तो थर्ड टाइप को मैं साइड पे रख रहा हूं अभी, आ, उसकी accounting बिल्कुल सिमिलर है कैश फ्लो हेज से। Okay, now we are going to, uh, deal with fair value hedge. अगर आप फेयर वैल्यू हेज आपको बता दिया जाए कि it's a fair value hedge, risk जो था वो फेयर वैल्यू हेज है। ऊपर जो एग्जांपल्स दिए हैं गाइस उसमें आप समझ सकते हैं। पहला रिस्क क्या था? फर्स्ट रिस्क ये था कि हमें लग रहा था कि इन्वेंट्री की फेयर वैल्यू फ्लक्चुएट कर सकती है, तो इन्वेंट्री की वैल्यू कम हो सकती है, आपने उसकी, अ, हेजिंग की, ये सब फेयर वैल्यू हेज। मेरे पास एक इन्वेस्टमेंट है, मुझे लग रहा है उसकी वैल्यू कम हो सकती है, तो फेयर वैल्यू की मूवमेंट को लेकर मैं परेशान हूं, इसका मतलब है मैं हेजिंग कराऊंगा तो it's a fair value hedge. Guys fair value hedge में दिस इज इंपॉर्टेंट, और ये वाली चीजें एग्जामिनर ने अभी तक पूछी भी नहीं है। तो फेयर वैल्यू हेज में आपने ये देखना है कि जिस हेज आइटम, जिस हेज आइटम की आपने हेजिंग की है वो कौन सा है, यानी वो कौन सा एसेट था, वो कौन सी लायबिलिटी थी जो आपको रिस्क की तरफ एक्सपोज कर रही है। गाइस ये दो चीजें हो सकती हैं, मैं कुछ लिस्ट बनाऊंगा ताकि अंडरस्टैंडिंग अच्छी डेवलप हो जाए। सर मैंने एक लिस्ट बना ली। सर आपने क्या देखना है, आपने देखना है कि इन्वेस्टमेंट कौन सी है, एसेट कौन सा, लायबिलिटी कौन सी है। सर अब जरा बात समझनी है। सर आपने देखना है कि जो हेज आइटम है क्या वो fair value through OCI investment है in equity, fair value through OCI equity investment है। सर ये इक्विटी इन्वेस्टमेंट है, this is really important guys. Fair value through OCI equity investment है या कुछ और है, दिस इज रियली इंटरेस्टिंग। या other than fair value through OCI equity investment है, या ये है या ये है। देखो दो बड़ा आसान कर दिया हमने। अब हम, अ, क्लासिफाई करते हैं, इसको मैं नंबर दे देता हूं ए और इसको मैं कैटेगराइज कर लेता हूं बी में। सो ए भी हो गया और बी भी हो गया। अब हमें क्या करना है, जी सर। सर इन्वेंट्री है आपकी, जो इन्वेंट्री है ये fair value through OCI equity investment है या कुछ और है? आंसर है कुछ और है। इसका मतलब ये चली जाएगी बी में, it's B. Investment in debt, तो यहाँ पे तो मुझे इक्विटी इन्वेस्टमेंट पे डिबेट करनी है ना, तो इन्वेस्टमेंट इन डेट कुछ और है, ये भी अदर है, ये भी अदर है, ये भी अदर है, ये भी अदर है, इंटेंजिबल्स भी, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी भी। Investment in equity fair value through P and L भी अदर है। इसका मतलब है हर चीज other than fair value through OCI investment है। सिर्फ एक चीज है जो कि आईएफआरएस 9 में इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी, जिसके लिए आपने इरिवोकेबल इलेक्शन किया होता है, जो कि fair value through OCI investment में फॉल करेगी। अब अगर आप गौर करो तो इन्वेस्टमेंट डेट जो फेयर वैल्यू थ्रू ओसीआई है वो भी fair value through OCI investment में नहीं आएगी। This is fair value through OCI investment, लेकिन इक्विटी वाली, ये इक्विटी ऐड करना है अपने नोट्स में। Done, fair value through OCI investment equity वाली, even fair value through OCI debt investment वाली हो वो भी इधर फॉल कर जाएगी, ये अदर्स, अदर्स है। इसका मतलब ये है कि सारे ही ए थे, बी में सिर्फ, सॉरी सारे बी थे, ए में सिर्फ इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी जिसके लिए आपने रिवोकेबल इलेक्शन किया हो। इरिवोकेबल इलेक्शन हमें आईएफआरएस 9 की क्लासिफिकेशन में हम देख चुके हैं। अगर तो ये है बच्चों तो फिर ये हेज आइटम खुद भी फेयर वैल्यू थ्रू ओसीआई पे लिखेगा, आप इसको रिक्लासीफाई नहीं कर सकते, आप इसे इधर से उधर नहीं कर सकते। और जो हेज इंस्ट्रूमेंट होगा, जो नॉर्मली डेरिवेटिव होता है बच्चों, वो डेरिवेटिव भी इसी के ऊपर डिपेंडेंट है, जो इसकी अकाउंटिंग है वो इसकी अकाउंटिंग करनी है, मैचिंग कॉन्सेप्ट होता है। तो fair value through OCI, fair value through OCI, इसका मतलब है अब अगर आप गौर करो हेजिंग में आके डेरिवेटिव जिसकी normal accounting fair value through P and L थी, जब ये वाली सिचुएशन क्रिएट होती है तो अपनी नॉर्मल अकाउंटिंग छोड़ के फेयर वैल्यू थ्रू ओसीआई पे आ जाता है। इसलिए जब आप स्टैंडर्ड पढ़ोगे ना तो स्टैंडर्ड में जगह जगह लिखा होगा derivatives are measured at fair value through P and L except if they are used as a hedge instrument when your hedge item is fair value through OCI equity investment. तो ये वाली बात उधर है। बहरहाल आपको अभी याद ये रखना है बच्चों कि अगर fair value through OCI investment है, इक्विटी इन्वेस्टमेंट, तो वो भी फेयर वैल्यू थ्रू ओसीआई पे रहेगी और उसका जो हेज आइटम की वजह से हेज इंस्ट्रूमेंट क्रिएट हुआ जो डेरिवेटिव है वो भी फेयर वैल्यू थ्रू ओसीआई पे आ जाएगा। ये याद हो गया। अगर कोई और चीज है, इन्वेंट्री, इन्वेस्टमेंट डेट है, अमोर्टाइज कॉस्ट वाली है, पीपी है, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी है, ये अदर देन है, तो आपने हेज आइटम यानी इन सारी चीजों को fair value through P and L पे लाना और इसका जो क्योंकि मैचिंग है तो हेज इंस्ट्रूमेंट भी fair value through P and L पे रहेगा। अब आपको समझ आएगी कि नॉर्मल अकाउंटिंग में क्या होता है। नॉर्मल अकाउंटिंग में इन्वेंट्री लोअर ऑफ कॉस्ट या एनआरवी है, लेकिन hedge accounting में जब ये हेज आइटम बन जाएगा तो ये fair value through P and L पे आया करेगी। Done. Property plant and equipment normally ये कॉस्ट रीवैल्यूएशन मॉडल्स हैं, लेकिन अब आपको fair value through P and L पे लाना पड़ेगा।
जब ये हेज आइटम बन जाएंगे। अमोर्टाइज कॉस्ट वाली इन्वेस्टमेंट नॉर्मली अमोर्टाइज कॉस्ट है, फेयर वैल्यू पे नहीं आती, बट आपको ये नॉर्मल अकाउंटिंग छोड़ के फेयर वैल्यू थ्रू पीएनएल पे आना पड़ेगा। एग्री? दूसरी जो टाइप है गाइस वो है cash flow hedge. Cash flow hedge में क्योंकि कैश फ्लोज आपको अभी तक मिले ही नहीं, कैश फ्लोज तो आए ही नहीं अभी, कैश फ्लो फ्लो तो इनफ्लो अब फ्यूचर में होना है, इसलिए जो क्या हेज आइटम है वो बुक्स में होता ही नहीं। इंटरेस्टिंग। अब वो बुक्स में नहीं है तो क्या करना चाहिए? हेज इंस्ट्रूमेंट जो है सर कैश फ्यूचर का आउटफ्लो है ना, मुझे पांच रुपए दस दिन बाद आने हैं तो वो पांच दस दिन बाद आने हैं तो मैं दस दिन बाद ही लिखूंगा ना, अभी तो मैं लिख नहीं सकता। तो इसका मतलब है कैश फ्लोज हेज में वो कैश फ्लो जिसको आप हेज करने की कोशिश कर रहे हैं वो फ्यूचर का है, तो वो अनरिकग्नाइज्ड है करंटली इन माय बुक्स, वो अभी बुक्स में नहीं है तो not recognised है। हेज इंस्ट्रूमेंट बच्चों फेयर वैल्यू पे लिखना आपने। गाइस अगर फेयर वैल्यू पे लिखना है तो क्या करोगे, फेयर वैल्यू के रिजल्ट में ना गेन लॉस आता है, इस गेन लॉस को, इस गेन लॉस को आपने दो हिस्सों में स्प्लिट करना है। You need to split this gain into effective and ineffective portion. Ineffective portion means it's not a part of hedge, तो जब पार्ट ऑफ हेज ही नहीं है तो आपको इसको फौरन पीएनएल में चार्ज करना है। Ineffective portion will be charge to PNL, effective portion आपने अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम में चार्ज करना है, और वो वहां से कैश फ्लो हेज रिजर्व बनता है, एक स्टेटमेंट ऑफ चेंज इन इक्विटी में वहां से चला जाएगा। फिर उसके फर्दर आगे ट्रीटमेंट्स क्या हैं ये मैं आपको एग्जांपल्स में ही जाके सिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले जो बात मैं सब समझाना चाह रहा हूं, पता कैसे चलता है इफेक्टिव है या इनइफेक्टिव है, पहला प्रॉब्लम तो ये है। तो सर उसके लिए आपको देखना पड़ता है हेज आइटम का gain loss. Sir hedge item का गेन लॉस जो कि बुक्स में नहीं है, लेकिन आप उसके गेन लॉस कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे, अभी समझ, समझा देता हूं मैं। Then guys अगर इतनी बात समझ लग गई तो एक है हेज इंस्ट्रूमेंट। अब हम हेज इंस्ट्रूमेंट के गेन लॉस को स्प्लिट करेंगे और बेस बनाएंगे हेज आइटम को। गाइस पहली सिचुएशन, इसका गेन था टेन, इसका लॉस था ट्वेल्व। सर इसमें से टेन इफेक्टिव है, इस ट्वेल्व को स्प्लिट कर रहे हैं हम, और जो बाकी रिमेनिंग टू, टू है वो इनइफेक्टिव है, तो ये स्प्लिट हो गया sir. B situation, this is ten और ये नाइन है, नाइन का नाइन इफेक्टिव है यार, इनइफेक्टिव कुछ भी नहीं। सी सिचुएशन, यहाँ पे ट्वेल्व है, यहाँ पे ट्वेल्व है, सर ट्वेल्व का ट्वेल्व इफेक्टिव है। डी सिचुएशन, यहाँ पे टेन है और यहाँ पे फिफ्टीन है, टेन इफेक्टिव है एंड फाइव is ineffective, तो ये सिचुएशन बनेगी सर। मेरा ख्याल आपको आइडिया हो गया होगा। इसका मतलब है up to hedge item gain losses जो आ रहे हैं वो effective portion over and above अगर हेज इंस्ट्रूमेंट प्रोड्यूस कर रहा है तो भाई हेज इंस्ट्रूमेंट को डेवलप क्यों किया है, इस रिस्क को खत्म करने के लिए। अगर ये अपनी तरफ से ज्यादा प्रोड्यूस करना शुरू कर देगा तो ये गलत है। It should be maximum up to this amount, but extra produce करेगा वो इनइफेक्टिव है, इनइफेक्टिव पीएनएल में जाना है और ये ओसीए में जाना है। अगर इतनी बात समझ लग गई तो पता कैसे चलना है क्वेश्चंस में, ऑब्वियसली ये समझ लेते हैं, लेकिन आपको इफेक्टिव इनइफेक्टिव का आइडिया होना चाहिए, ये मेंशन किया हुआ है। इफेक्टिव पोर्शन आपने किधर चार्ज करना है, ओसीआई में, इनइफेक्टिव पोर्शन पीएनएल में। एक बात और जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, हेज आइटम और हेज इंस्ट्रूमेंट हमेशा अपोजिट होते हैं।
हमेशा अपोजिट बिहेव करेंगे। अपोजिट कैसे बिहेव करेंगे? अगर इस पे गेन है ना तो ये कंफर्म है कि इस पे लॉस होगा, और अगर इस पे लॉस है तो इस पे गेन है, उस पे लॉस है तो इस पे गेन है। ये दिस इज कंफर्म। हेजिंग बनेगी तब जब दोनों एक दूसरे के रिवर्स प्रोड्यूस करेंगे। ये बताना इसलिए जरूरी था, वैसे तो हमें पता होता है गेन है या लॉस है, क्वेश्चन में बता देता है, हम खुद आइडेंटिफाई कर देते हैं। ये बताना इसलिए जरूरी था, समटाइम्स वो ना हेज आइटम का गेन बता देता है कि गेन है और दूसरी की अमाउंट बता के ये नहीं बताता कि लॉस है, तो फिर ऑब्वियस है ये हमेशा अपोजिट बिहेव करेंगे। अपोजिट बिहेव क्यों करना चाहिए? क्योंकि हम हेज करना चाह रहे हैं। मैं चाह रहा हूं कि एक का लॉस दूसरे के गेन को ऑफसेट करे और मैं नेट पोजीशन वही रहे, दैट्स वाई ये हमेशा अपोजिट बिहेव करते हैं। अब जो इफेक्टिव पोर्शन होता है वो आप, अ, ओसीआई में लेके जाते हैं और वहां से ये समटाइम्स अगर नॉन फाइनेंशियल आइटम्स हो तो ये आखिरी दिन जब आपका हेज आइटम की वजह से एक एसेट या लायबिलिटी बुक्स में आ जाता है विच इज नॉन फाइनेंशियल, तो उसकी कैरिंग वैल्यू में एडजस्ट हो जाता है। लेकिन अगर ये कुछ और हो, नॉन फाइनेंशियल आइटम से के अलावा हो, तो हम ये रिक्लासीफाई कर देते हैं टूवर्ड्स पी एंड एल में, जैसे जैसे वो हेज आइटम, अ, की वजह से आने वाला asset liability P and L में जाता है। इनको हम एग्जाम्पल्स में समझेंगे, ज्यादा अच्छा समझ आएगा। Let's, uh, re-summarize this topic guys, और हम मूव कर रहे हैं देन एग्जाम्पल्स पे। गाइस हेजिंग एक ऐसी टेक्निक है जिसमें हम रिस्क को मिटिगेट करते हैं। इसमें एक हेज आइटम है और एक हेज इंस्ट्रूमेंट है, ये हमेशा एक दूसरे के अपोजिट बिहेव करते हैं। एक पे गेन है तो दूसरे पे कंफर्म क्या होगा, लॉस होगा। ये हमेशा अपोजिट बिहेव करते हैं। और कौन सी चीज है जो रिस्क क्रिएट करती है? हेज आइटम। जो रिस्क को मिटिगेट करे वो हेज इंस्ट्रूमेंट है। नॉर्मली हेज इंस्ट्रूमेंट जो है वो डेरिवेटिव्स होते हैं। गाइस हेज accounting के लिए क्राइटेरिया है, जो क्राइटेरिया पूरा होना चाहिए। अगर क्राइटेरिया पूरा हो तो आप अकाउंटिंग करोगे, अदरवाइज आप हेज accounting नहीं, नॉर्मल accounting अप्लाई करोगे। इसका मतलब है हेजिंग के ऊपर नॉर्मल accounting भी लग सकती है अगर क्राइटेरिया पूरा ना करे, बट अगर क्राइटेरिया पूरा कर जाए तो हेज accounting है। हेज accounting में तीन तरह की हेजिंग है, जिसमें दो तरह की हेजिंग को हमने कवर किया। First one is fair value hedge and the second one is cash flow hedge. Fair value hedge में गाइस आपने देखना है कि hedge item fair value through OCI investment, equity investment है या कुछ और है। अगर fair value through OCI equity investment है, इसके लिए रिवोकेबल एक्शन हुआ होता है तो इसको भी फेयर वैल्यू थ्रू ओसीआई पे रखना है और इसका जो हेज इंस्ट्रूमेंट है वो भी फेयर वैल्यू थ्रू ओसीआई पे ही रखना है। लेकिन अगर कुछ और है तो हर चीज फेयर वैल्यू थ्रू पीएनएल पे आ जाएगी। कैश फ्लो हेज में हेज आइटम तो है नहीं, लेकिन हेज इंस्ट्रूमेंट के पोर्शन गेन लॉस को आपने इफेक्टिव इनइफेक्टिव में पोर्शन बांटना है। Effective portion will be charge to profit and, uh, sorry OCI and ineffective, uh, portion will be charge to P and L. और जो ओसीआई में जा रहा है अल्टीमेटली वो रिक्लासीफाई भी होना है, या तो उसे एडजस्ट कर देना आपने कैरिंग वैल्यू ऑफ एसेट या लायबिलिटी में, this is not called, uh, reclassification adjustment, या फिर उसे आपने रिक्लासीफाई करना है। नॉन फाइनेंशियल आइटम्स में एडजस्ट होता है कैरिंग वैल्यू में, uh, फाइनेंशियल में नॉर्मली रिक्लासीफाई होता है towards P and L. Thank you so much guys. Next videos आपको मिलेंगी क्राइटेरिया पे और एग्जाम्पल्स पे गाइस।